Hello everyone, welcome और welcome back to my channel. मेरा नाम है Saumya. आगे मैं फिर से आप लोगों के साथ बहुत ही डिफरेंट तरीके की वीडियो। तो मैं जा रही हूँ अपने भाई की एंगेजमेंट में, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ मैं अपना makeup look शेयर कर दूँ एंड आपको इससे आइडिया भी मिल जाएगा कि आपको कहीं भी वेडिंग में जाना है या फिर कहीं पे भी वेडिंग या एंगेजमेंट वगैरह, तो आप खुद अपने हाथ से makeup कर सकते हो। स्किन केयर मैंने कर लिया है जैसा कि आप लोग वीडियोज़ में देख रहे हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे मेबलिन का प्राइमर लगाया था। उसके बाद पाँच मिनट का रेस्ट दिया था। फिर मैंने अपने आईब्रोज़ को फिल किया था, जिसमें से मैंने इसमें पिक किया था डार्क ब्राउन कलर, जो कि मेरे आईब्रो से बहुत ही अच्छा खासा मैच हो जाता है। तो मैं डार्क ब्राउन कलर से अपने दोनों आई शेडो को अच्छे तरीके से आईब्रो को फिल कर लूँगी। तो कुछ इस तरीके से लग रहा है मेरा जो makeup. मेरा गाउन जो है वो काफ़ी ज़्यादा हैवी है, आपको आगे वीडियोस में देखने को मिल जाएगा। तो इसलिए बहुत ही सिंपल सा मैं makeup करूँगी। एंड उसके बाद थोड़े से जो पैचेस वगैरह थे, डार्क स्पॉट वगैरह के, पिंपल वगैरह के, उसको मैंने हाइड करने के लिए इसमें से मैंने कंसीलर को लगाया है अपने पूरे फेस पे और इसको मैं ब्लेंड कर लूँगी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। तो इसको ब्लेंड करने का बहुत ही मतलब सिंपल तरीका है, आप लोग देख सकते हो वीडियोस में। मैंने इसको थोड़ा सा पानी के साथ इसको गीला ब्लेंडर को किया था, उसके बाद मैंने किया था। उसके बाद मैंने इसमें मेबलिन का फाउंडेशन लगाया था, उससे पूरे अच्छे तरीके से अपना जो बेस है बहुत अच्छे तरीके से मैंने इसको लगा के सेट कर लिया था, ताकि बिल्कुल भी मिक्स हो जाए, अलग-अलग सा ना लगे। इसमें मेन काम होता है ब्लेंड करना। और इसके बाद कॉन्टूरिंग के लिए मैंने यहाँ पे लक्ष्मी का कंटोर लिया था एंड उसके बाद ब्लश मैंने लगाया था, जो कि पिंकिश लुक देगा आपके चिक को। तो मैंने यहाँ पे ब्लश लगा लिया है। और उसके बाद लूज़ पाउडर की हेल्प से या फिर बनाना पाउडर ले लीजिए या फिर कॉम्पैक्ट से आप अपने पूरे बेस को सेट कर सकते हो अच्छे तरीके से। तो अब मैं यहाँ पे अपने पूरे बेस को सेट कर रही हूँ मेबलिन के लूज़ पाउडर से। अच्छे तरीके से सेट होने के बाद मैं अब अपने नेक्स्ट स्टेप पे आऊँगी, जो कि मेरा स्टेप है आई makeup का। आई makeup मैं बहुत ही कम करूँगी, मुझे बिल्कुल भी हाई makeup नहीं, मैंने पहले ही बताया, बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही अच्छा सा, क्योंकि दिन का फंक्शन है तो इसी वजह से मैं अपने लुक को बहुत ही सिंपल रखने का पूरा कोशिश कर रही हूँ कि मैं बहुत ही ज़्यादा ओवर ना लगे, बहुत ही सिंपल सा लगे, क्योंकि ब्राइड का ही लुक जो रहता है वो ज़्यादा अच्छा रहता है। साइड की जो लड़कियाँ होती हैं वो थोड़ा उनका सिंपल लुक रहता है तभी अच्छा लगता है। एंड मुझे मेरा पर्सनली भी यही चॉइस है कि मैं सिंपल सा अपना makeup रखूँ अगर मैं कुछ हैवी पहन रही हूँ तो। उसके बाद मैंने स्किन कलर पिक करके अपने दोनों आई शेडो आईलिड पे अप्लाई किया था और इसको ब्लेंड करके एक नेचुरल अपने आइज़ पे एक शेप दे दिया था आइज़ को। एंड उसके बाद मैंने इस पर हल्का सा पिंक कलर लेके अपने दोनों आईलिड पे अप्लाई कर लिया था। पिंक एंड गोल्डन का शेड दे के फिर दोनों आईलिड पे अच्छे तरीके से अप्लाई करके ब्लेंड कर लेना है। और ये जो आप मेरा पैलेट देख रहे हैं, मैंने इसको मीशो से बाई किया है। मैं आपको इसका कोड, मैं काफ़ी टाइम पहले बाई किया था, दो तीन साल हो गया है। जब मीशो तुरंत लॉन्च हुआ था तभी मैंने इसको मंगाया था। अगर मुझे ये दिख जाएगा अगर मीशो पे तो मैं आपको इसका कोड ज़रूर दे दूँगी, तो आप लोग वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। दोनों मेरे जो आईलिड पे वो आई शेडो था वो लग चुका है। एंड उसके बाद मैं इस पर लगाऊँगी आईलाइनर, काजल और मस्कारा, ये तीनों लगाने। पहले मैं सोची थी कि मैं आई लैसेस भी फेक वाले लगाऊँगी, बट मैंने जब मस्कारा लगाया तो मेरे आई लैसेस की ग्रोथ जो है बहुत अच्छी है। मतलब देखने से ही लगता ही नहीं है कि मैंने इसमें लैसेस नहीं लगाया। वो जैसे डुप्लीकेट लैसेस फेक वाले मिलते हैं, सेम वैसा ही लुक मस्कारा लगाने के बाद मेरे लैसेस हो जाते हैं। बहुत ही अच्छे मेरे लैसेस हैं, बहुत ही अच्छी उसकी ग्रोथ है। मैं अभी आपको दिखाऊंगी कि मैंने मंगा के रखा था एंड मैंने सामने रखा भी था कि मैं इसको लगाऊंगी, बट मुझे ऐसे ही इतना अच्छा लुक मिल गया था तो मैंने नहीं लगाया। मैंने सोचा चलो ठीक है, फिर कभी मैं ट्राई कर लूँगी। आप लोग डिफरेंस देख सकते हो कितना ज़्यादा है। तो उसके बाद मैंने, मेरा गाउन लाइट कलर का है तो मैंने इसमें रेड कलर का, चेरी रेड कलर का लिपस्टिक लगाया था, जो कि लक्मे का था, लक्मे का था और मेबलिन का मैंने दोनों मिक्स करके लगाया था। तो उसे जो शेड है वो काफ़ी अच्छा मुझे मिल गया था। तो तो आज का लुक आपको मेरा कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। एंड एंगेजमेंट की वीडियो कौन-कौन देखना चाहता है उसके लिए भी कमेंट करिएगा। मैंने बहुत अच्छी वीडियोस बनाई है एंगेजमेंट की वहाँ की, तो आपको अगर देखना है तो कमेंट जल्दी से कीजिएगा। मैं वो वाली वीडियोस भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी एंड अपनी न्यू ब्राइड को भी दिखाऊँगी कि कैसी है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे ही और वीडियोस के लिए मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम की आईडी मैं आपको मेंशन कर दूंगी, तो आप लोग वहाँ से मुझे फॉलो कर लीजिएगा। तो मेरा makeup जो है हाइलाइटर के बिना तो कंप्लीट ही नहीं हो सकता, तो मैंने यहाँ पे बस हाइलाइटर लगा लिया है। एंड जो एंगेजमेंट थी वो मेरे मतलब मामा के भाई की, मा, मामा के लड़के की थी, तो वो भी मैं एक तरफ से मेरे भाई ही लगते हैं, तो उन्हीं के मैं उसमें फंक्शन में गई थी। तो मैं आपको वीडियोस शेयर करूंगी। तो मिलती हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.